इजरायल के तरफ से सभी भारतवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
Welcome.
अपने दिल की गहराइयों से अपने हिंदुस्तानी भारतीय दोस्तों को, भाइयों को, बहनों को, सबको Republic day की मुबारक देना चाहूंगा। उनको सेलिब्रेट करना चाहिए कल, और हम भी सेलिब्रेट करेंगे वाशिंगटन डीसी में।
आप सब लोगों को 26 जनवरी की यानी कि Republic day की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद।
आप मुझे ये बताएं कि एक सिर्फ लाइन है बीच में, और लाइन से अटारी से उस तरफ प्याज जो है वो तीस रुपए किलो है और इधर दो सौ अस्सी रुपए किलो है।
और साथ साथ उनको कान में कह दिया होगा वन बिलियन डॉलर प्लीज।
लेकिन शायद दोस्त ममालिक भी पाकिस्तान की मदद करते करते थक चुके हैं।
इस वक्त जो हमारे मईशत मुल्क की हाल हालात हैं और जो इस वक्त मामलात जा रहे हैं, इन तमाम मामलात में हमें इसराइल से भी मदद लेनी चाहिए।
और आईएमएफ पाकिस्तान से डिमांड कर रहा है कि जब तक पाकिस्तान सात प्रायर एक्शंस नहीं लेता उस वक्त तक किस्त की बहाली मुश्किल है।
मैं समझता हूं कि वाहिद भारत एक ऐसी नेशन है जिनके साथ हमारी इतनी चीजें मिलती हैं, किसी और के साथ इतनी चीजें नहीं मिलती। तो मैं अपने दिल की गहराइयों से उनको Republic day की मुबारक देना चाहूंगा।
और हम दुआ करते हैं यहाँ पाकिस्तान से बैठकर कि आप लोग इसी तरीके से आपकी इकोनॉमी हो, चाहे फॉरेन पॉलिसी हो, चाहे एजुकेशन सिस्टम हो, आप लोग तरक्की करते रहें। हम भारत हो उससे या चाहे बांग्लादेश हो, उससे बहुत कुछ हम सीख सकें।
जय हिंद।
जय हिंद।
पहले आप सब लोगों को जो हमें भारत से देख रहे हैं, जो हमें भारत से नहीं भी देख रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं से भारतीय हैं, आप सब लोगों को 26 जनवरी की यानी कि Republic day की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। और हम दुआ करते हैं यहाँ पाकिस्तान से बैठकर कि आप लोग इसी तरीके से आपकी इकोनॉमी हो, चाहे फॉरेन पॉलिसी हो, चाहे एजुकेशन सिस्टम हो, आप लोग तरक्की करते रहें और प्रोग्रेस करते रहें। और हमें भी ऊपर वाला ये तौफीक दे कि हम भारत हो उससे या चाहे बांग्लादेश हो, उससे बहुत कुछ हम सीख सकें और हम भी अपनी कंट्री को थोड़ा आगे की तरफ ले जा सकें, थोड़ी प्रोग्रेस पाकिस्तान में भी आए। मुझे मालूम है कि हमारे जो भारतीय दोस्त हैं वो हमें बहुत प्यार करते हैं और अभी दो दिन पहले जब लाइट चली गई थी पाकिस्तान में, किसी जगह पे भी इलेक्ट्रिसिटी मौजूद नहीं थी और आ, सभी को मालूम था कि कई घंटों के लिए लाइट नहीं थी। सुबह के सात बजे से लेकर कम से कम रात के ग्यारह बारह बजे तक तो मेरे घर भी नहीं थी। और ऐसे में बहुत से हमारे हिंदुस्तानी दोस्त जो थे वो खैरियत पूछ रहे थे, वो मशवरा भी दे रहे थे कि कैंडल्स ले लीजिए या कुछ इंतजाम कर लिया जाए रात के अंधेरे के लिए। तो बहुत अच्छा लगा सुन के, बहुत खुशी हुई कि चाहे कंट्रीज़ के बीच में जितनी मर्ज़ी टेंशन हो, लेकिन आम पब्लिक एक दूसरे से बहुत प्यार करती है, एक दूसरे का बहुत ख्याल करती है। और ये और बात है कि हमारे यहाँ पहले बहुत ज़्यादा सिखाया जाता था, मदरसे तो खैर अभी भी मौजूद है, लेकिन स्कूल्स वगैरह में कि भारत हमारा दुश्मन है, हिंदू हमारा दुश्मन है, लेकिन अब वो चीज़ें कम हो गई हैं। तो मोस्ट welcome.
मैं अपने दिल की गहराइयों से अपने हिंदुस्तानी भारतीय दोस्तों को, भाइयों को, बहनों को, सबको Republic day की मुबारक देना चाहूँगा। उनको सेलिब्रेट करना चाहिए कल और हम भी सेलिब्रेट करेंगे वाशिंगटन डीसी में। और क्योंकि मैंने बताया है कि मैं पहले भी हमेशा कहता हूँ कि पाकिस्तान अगर मेरी माँ है तो भारत मेरी मासी है, क्योंकि we are part of each other. वो कहते हैं हर चीज तब्दील हो सकती है, पड़ोसी तब्दील नहीं हो सकते। और वो पड़ोसी भी ऐसे कि जिनके साथ हमारा सदियों का रिश्ता है, बंधन है, हमारा कल्चर है, हमारी जबान है, हमारी सोचें हैं, हर चीज। मैं समझता हूं कि वाहिद भारत एक ऐसी नेशन है जिनके साथ हमारी इतनी चीजें मिलती हैं, किसी और के साथ इतनी चीजें नहीं मिलती। तो मैं अपने दिल की गहराइयों से उनको Republic day की मुबारक देना चाहूंगा। अब पाकिस्तान पे जब बात करेंगे तो आरजू, पाकिस्तान में सारा दिन इतनी खिचड़ी पकती है, इतनी बकरा मंडी होती है कि आप सोच नहीं सकते। मैं तो इनके बयानात और इनके इंटेंशंस और किस किस तरीके हरबों के साथ ये एक दूसरे के साथ गुत्थम गुत्था हैं, किस तरीके से ये अपने ही कैपिटल को फतह कर, कैपिटल तो लंदन है लेकिन इस्लामाबाद को फतह करने के चक्कर में पड़े हुए हैं, कोई समझ नहीं आती। अगर ये सारे मिलकर कोशिश करते हैं कि ये इतनी यही एनर्जी अगर पाकिस्तान की इकानमी के लिए ये सरफ करते हैं, यकीन करते हैं कि आप सुपर पावर बन जाते हैं। लेकिन अफसोस के साथ कि जिस तरह आपने एक तो खुद फरमाया कि हमारे जो मिस्टर हैंडसम है उन्होंने अब मोहसिन नकवी कहा इसी बंदे की वजह से मैं गिरा हूं, ये वाहिद आदमी है, डेविड लू की जान छूट गई आज बेचारे की, वो बहुत खुश होगा आज। तो दूसरा आपने कहा है कि देखें बिज, हमारे बिजली भी है वो भी रा ने खत्म की होगी या मुसाद ने खत्म की होगी, अकानमी हमारी तबाह की है तो वो भी या रा ने की होगी या मुसाद ने की होगी या सीआईए ने की होगी। तो दर हकीकत ये नहीं देखते कि आपको छिहत्तर साल लगे हैं आपकी लूट मार, मिसमैनेजमेंट और सारा सिलसिला है इस, इसके इसके पीछे। मोहसिन नकवी साहब के बारे में जो मैं बात करना चाहूंगा कि इस वक्त खान साहब जो मेरे लिए नई चीजें जो आती हैं वो मेरे इस इस बयानिया को मजीद तकवीयत देती हैं कि हम तबाही तक किस तरह पहुंचे हैं दिन ब दिन। अब मैं आप छोटी सी मिसाल आपको देना चाहूंगा, साढ़े छह सौ पुलिस वाले सूबा सरहद से जमान पार्क लाहौर में बैठ के हमारे खूबसूरत तरीन जो शख्स है एक पाकिस्तान का मिस्टर हैंडसम, उसकी हिफाजत के लिए मामूर से साढ़े छह सौ सिपाही सिर्फ और सिर्फ सूबा सरहद की पुलिस के थे। अब पंजाब पुलिस के अलग से होंगे।
और ये अमीरुल मोमिनीन है, ये टैक्स पेयर्स के पैसे पे ये सिपाही आते हैं बेचारे। इनको जेब से तनख्वाहें नहीं दे रहे थे ये। हालाँकि जेब से भी पैसा बड़ा उड़ाते हैं ये शौकत वालदा के नाम पे हॉस्पिटल बनाया है और उन्होंने उसके ऊपर भी लूट सेल है। कोर्ट भी बता रही है, आयला मलक भी बता रही है। तो उस
और खुद भी कह रहे हैं सर कि हॉस्पिटल के पैसे कह रहे हैं कि मैंने इन्वेस्ट कर लिए।
हाँ, वही कहा था साठ रुपए का था साठ रुपए का था डॉलर जब दिया गया था साढ़े तीन मिलियन डॉलर जो वापस किया तो उस वक्त एक सौ बीस का था सात साल बाद दे दें साठ रुपए के हिसाब से क्या फ़र्क पड़ता है?
हाँ, हाउसिंग स्कीम में। हम्म।
बहुत पैसे बनाए उन्होंने। लेकिन लूट मार है ना दुनिया के लिए तस्बीह है दुनिया के लिए अय्या का नाबुदुन अय्या का नस्ताइन है दुनिया के लिए जिहाद है अपने लिए तो सब जायज़ है भाई। अब उसके बाद ये बताना चाहूँ साढ़े छह सौ पुलिस वाला तो सुबह रात का वापस चला गया। चीफ सेक्रेटरी साहब चेंज कर दिए गए और जो नए आईजी लाए गए हैं वो वही आईजी हैं जो इनको ख्वाब में डराता है जिनसे वो 25 मई वाले। वो नए आईजी साहब आ चुके हैं पंजाब के। सीसीपीओ कमियाना साहब आ रहे हैं। तो सारे लोग लाए जा रहे हैं और इस वक्त लग ये रहा है कि अगले 24 घंटे में या तो ये भाग जाएँगे जमान पार्क।